So hi guys welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी के लिए, कल के सेशन के लिए मेरे क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेंगे, आज निफ्टी की कहा हुई है और अभी यहाँ से आगे की रैली क्या होगी, निफ्टी और बैंक निफ्टी के अंदर ऑप्शंस के अंदर कौन सा जैकपॉट रेट बन सकता है, इन सब के ऊपर हम लोग आज इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और मेरे चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उनको बताना चाहूंगी मेरे चैनल के ऊपर, इस यूट्यूब चैनल के ऊपर आपको शेयर मार्केट के रिगार्डिंग सारी अपडेट्स, सारी इंफॉर्मेशन, सारे वीडियोस टाइम टू टाइम मिल जाएंगे। इसके साथ साथ आपको ऑप्शंस के अंदर कल के सेशन में क्या हो सकता है, निफ्टी, बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी के, इसके बारे में भी जानकारी मिलेगी। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। एक और इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पर आपको बताना चाहूंगी, अगर आपने अभी तक मुझे मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल के ऊपर ज्वाइन नहीं किया है तो अभी ज्वाइन कर लो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फ्री टेलीग्राम चैनल की लिंक मैंने आपको प्रोवाइड की हुई है, तो वहां पर ज्वाइन करने के फायदे ये है, लाइव मार्केट में आपको बहुत सारी अपडेट्स वहां पर मिल जाती है, तो इसके लिए वहां पर जरूर ज्वाइन कर लेना। सो, अभी हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं आज का एनालिसिस। सो, अभी देखिए मेरे सामने बैंक निफ्टी का one day candlestick pattern chart है और निफ्टी बैंक की जो क्लोजिंग मिली है वो मिली है 46,811 के पास और निफ्टी बैंक ने आज भी एक निगेटिव कैंडल फॉर्म की हुई है। यहाँ से बात करें तो देखिए निफ्टी बैंक ने 44,800 के सपोर्ट से हमें इतनी बढ़िया रैली दिखाई, कहाँ तक, 47,300 और 350 तक ये रैली हमें देखने को मिली। अभी यहाँ से सीधा तो ऊपर नहीं जा सकता, इसलिए यहाँ पर थोड़ा बहुत पॉज लगाता हुआ बैंक निफ्टी हमें दिखाई दिया पिछले सेशन में। यहाँ पर हमें एक हज़ार से 900 पॉइंट्स का फॉल देखने को मिला। इतने रिकवरी के बाद एक छोटा सा फॉल हज़ार से डेढ़ हज़ार पॉइंट्स का उतनी बड़ी बात नहीं है। अभी भी 46,500 का सपोर्ट निफ्टी बैंक ने होल्ड रखा है आज के सेशन में। तो इम्पॉर्टेंट क्या था, ये जो पिछली कैंडल आप देख रहे हैं, इस कैंडल के नीचे जब तक बैंक निफ्टी नहीं जा रहा है, निफ्टी बैंक स्ट्रांग ही रहेगा, बुलिश ही रहेगा। जिस दिन निफ्टी बैंक इस कैंडल से नीचे गया, या फिर इंट्राडे में भी या फिर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर भी, तो यहाँ से थोड़ा बहुत ट्रेंड हमको चेंज होता हुआ दिखाई देगा और निफ्टी बैंक हमें 45,500 एंड 45,000 तक गिरता हुआ फिर दिखाई देगा। जब तक लेकिन इस कैंडल के ऊपर है, 46,500 के सपोर्ट के ऊपर चल रहा है, निफ्टी बैंक पॉजिटिव ही रहेगा।
और अभी भी निफ्टी बैंक के 47,500 और 800 तक जाने के और यहाँ तक कि 48,000 तक जाने के चांसेस पूरे पूरे बने हुए हैं। अभी नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में क्या हो सकता है, देखिए अगर हम लोग देखें तो एक वीकेंड के बाद मार्केट ओपनिंग होने वाली है, तो यहाँ से निफ्टी बैंक अगर स्लाइटली गैप डाउन ओपनिंग करता है तो भी 46,500 और 400 एक सपोर्ट का काम करेगा ही करेगा। 300-400 पॉइंट्स का गैप डाउन होता है तो, लेकिन अगर बड़ा गैप डाउन होता है और निफ्टी बैंक 46,000 के करीब ही खुलता है तो फिर थोड़ा रिस्की मामला रहेगा। यहाँ से सीधा ना ही आप बाइंग के लिए जाएंगे ना ही आप सेलिंग के लिए जाएंगे। 46,000 के पास अगर gap down, gap down opening हो जाती है तो यहाँ पर करे क्या, तो उसके लिए हम लोग बात करेंगे कि गैप अप, गैप डाउन और फ्लैट ओपनिंग पे कौन से ट्रेड्स ले। फिलहाल ये बात समझ लीजिएगा कि जो निगेटिव क्लोजिंग हमें मिली है 70% यहाँ से चांसेस बैंक निफ्टी के स्लाइटली निगेटिव के दिखाई दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि निफ्टी बैंक अभी भी 47,000 से नीचे है। अगर आज की क्लोजिंग 47,000 से ऊपर मिल जाती तो यहाँ से हम लोग एक रिलीफ की सांस ले लेते या फिर 100% कॉन्फिडेंट होते कि यहाँ से मार्केट बुलिश ही रहेगा। फिलहाल के लिए मामला 50-50 है, TUG OF WAR है बुल्स और BEARS के बीच में। फिर 46,500 का सपोर्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर 46,500 से नीचे की ओपनिंग ही हो जाती है तो फिर कुछ कहने की बात ही नहीं है। लेकिन फिलहाल ये समझ लीजिएगा कि 47,000 जब तक होल्ड नहीं करता है निफ्टी बैंक, निफ्टी बैंक के अंदर थोड़ा रिस्की मामला बना रहेगा ही रहेगा बुल साइड के लिए। तो फिलहाल हम लोग अभी निफ्टी बैंक की नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन की, सॉरी नेक्स्ट एक्सपायरी की ऑप्शन चेन डेटा देखेंगे और फिर हम लोग चार्ट के ऊपर जाएंगे इंपॉर्टेंट लेवल्स देखने के लिए। तो 46,811 के पास निफ्टी बैंक बंद हुआ है। कॉल साइड में देखें हाईएस्ट जो ओपन इंटरेस्ट है 2 लाख का, वो है 47,000 के ऊपर, 1,82,000 का है 47,500 के ऊपर। यहाँ पर सबसे ज़्यादा राइटिंग हमें कॉल साइड में 47,000 एंड 47,500 के ऊपर देखने को मिल रही है। वही ऊपर के लेवल पे भी देखें तो ऊपर के लेवल पर 50,000 की कॉल राइटिंग 48,500 के लेवल के ऊपर हुई है। तो यहाँ से निफ्टी बैंक हमें अपसाइड के लिए 47,000 के ऊपर अगर निकलता हुआ दिखाई देता है तो यहाँ से कुछ बात बन सकती है। अपसाइड के लिए 47,500 के रास्ते खुल जाएंगे। अगर गैप अप भी ओपनिंग हो जाती है इसके ऊपर तो भी चांसेस है निफ्टी बैंक के मंडे के सेशन के लिए 47,500 के। लेकिन इंपॉर्टेंट है
47,500 ना टूटे और 47,000 के ऊपर सस्टेन हो जाए तो ही बुल्स रैली पॉसिबल है। अदरवाइज यहाँ पर कंसोलिडेशन भी हो सकता है बैंक निफ्टी के अंदर। और अगर रेंज बाउंड सेशन रहता है तो यहाँ से बैंक निफ्टी के ऑप्शन बायर्स के लिए कुछ भी प्रॉफिट नहीं होगा। फिर यहाँ पर सेलिंग का मामला बढ़िया चलेगा, आपको सेलिंग में अच्छा खासा प्रॉफिट बन सकता है। तो ऑप्शन बाइंग या फिर सेलिंग अगर आपको करनी है, आपको फुल नॉलेज चाहिए, डेली अगर फिक्स इनकम चाहिए तो आप मुझे प्रीमियम ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं। ऑप्शन सेलिंग के लिए सिर्फ आपको four thousand rupees per month देना है और ऑप्शन बाइंग के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ two thousand rupees per month देना है। और ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ इस वीकेंड के लिए वैलिड रहेगी। इसके बाद में चार्जेस ज़्यादा अप जो फिर से है, पहले थे three thousand for option buying and five thousand for option selling, ये अप्लाइड होंगे जो पहले के चार्जेस थे। तो इसका ध्यान रखिएगा और जिनको भी ज्वाइन करना है वो आज के आज ही ज्वाइन कर लेना। और ये मत सोचना कि सैटरडे संडे ऑफ है तो हमारा दो दिन का नुकसान हो गया है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। जब भी मार्केट ओपनिंग होगी तभी से आपका जो डेट काउंट होगा मेंबरशिप का वो उसी दिन से ही होगा, ये बात का ध्यान रखिएगा। सो, अभी हम लोग देखते हैं निफ्टी बैंक की ऑप्शन चेन। फिलहाल कॉल साइड में दो लेवल्स यहाँ पर हमने देखे, forty seven thousand and forty seven thousand five hundred, और ऊपर के लेवल पे भी हमें अच्छी खासी राइटिंग यहाँ पर दिखाई दे रही है, यानी कि लोग जो है वो अपनी पोजीशन ऊपर के साइड में बना रहे हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ से लोगों को लग रहा है कि बैंक निफ्टी अपसाइड के लिए जाने के चांसेस ज़्यादा बने हुए हैं, लेकिन सामने सपोर्ट होना भी इम्पोर्टेंट है। तो सपोर्ट कहाँ पर मौजूद है ये देख लेते हैं। तो सपोर्ट कहाँ पर है, तो ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट फिलहाल दिखाई दे रहा है मुझे एक लाख का तो है, लेकिन वन लाख फिफ्टी वन का सबसे ज़्यादा है, लेकिन वो फोर्टी फाइव थाउजेंड के ऊपर है। तो इतना दूर तो फिलहाल अभी हम लोग नहीं जाएंगे। नियरेस्ट सपोर्ट की बात करते हैं तो देखिए यहाँ पर हमें सबसे ज़्यादा हलचल दिख रही है, लेकिन वो भी उतनी खास नहीं है, forty seven thousand nine hundred and eight hundred. One lakh forty two thousand का ओपन इंटरेस्ट है, लेकिन ये लेवल तो निफ्टी बैंक ने ऑलरेडी तोड़ तोड़ दिए है और इससे नीचे जाके बंद हुआ है। तो अभी करे तो करे क्या, यहाँ पर पुट साइड में मुझे उतना खास सपोर्ट बैंक निफ्टी के लिए फिलहाल नहीं दिखाई दे रहा है। और अगर यहाँ पर सपोर्ट नहीं है इसका मतलब ऊपर जाने के लिए निफ्टी बैंक को थोड़ी बहुत मुश्किल हो सकती है, या फिर Nifty bank gap down opening करके 46,000 के पास फिर ऊपर जाने के लिए ट्राई कर सकता है। इसके अलावा निफ्टी बैंक के पास कोई चांस नहीं है, या फिर डायरेक्टली गैप अप ही ओपनिंग करके थोड़ा बहुत अपसाइड के लिए जाके फिर से जो ट्रेंड है वो निगेटिव होता हुआ निफ्टी बैंक के अंदर हम लोग देख सकते हैं। तो ये पॉसिबिलिटीज निफ्टी बैंक की ऑप्शन चेन डेटा के ऊपर से दिखाई दे रही है। तो अभी मंडे के लिए ट्रेड कौन सा ले, तो देखिए अभी 46,811 के पास निफ्टी बैंक बंद हुआ है।
फ्लैट ओपनिंग पे क्या करें? तो फ्लैट ओपनिंग पे यहाँ पर निफ्टी बैंक के लिए क्या कर सकते हैं? तो अगर ओपनिंग जो है वो 46,800, 900, 750 इस रेंज में होती है तो यहाँ से हमें वेट करना है बुल साइड के लिए जाने के लिए। तो बुल साइड के लिए जाने के लिए क्या करना चाहिए? 46,950 और 960 ये लेवल जब तक निफ्टी बैंक नहीं होल्ड करता है बुल्स के लिए साइड के लिए या फिर ऑप्शन बाइंग में सी साइड के लिए नहीं जाना है। यहाँ से ये रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस के ऊपर ही बैंक निफ्टी 47,000 एंड 47,200 के तरफ हमें जाता हुआ दिखाई देगा। तो अगर इसके ऊपर निकलता है तो ही सी साइड में एंटर कीजिएगा, अदरवाइज वेट कीजिएगा मार्केट को इस लेवल के ऊपर सस्टेन करने के लिए। वही पुट साइड में कब जाना है, तो देखिए पुट साइड में जाने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको वेट करना है 46,680 के ब्रेक होने का। 680 के बिलो ही बैंक निफ्टी निगेटिव हो सकता है और फिर हमें 46,510 एंड 46,400 तक के लेवल्स निफ्टी बैंक के अंदर देखने को मिल सकते हैं। तो जो दो लेवल्स फ्लैट ओपनिंग के लिए बताए हैं, अपसाइड के लिए और डाउन साइड के लिए, उन्हीं लेवल्स पे ट्रेडिंग कीजिएगा। वही अगर gap up और गैप डाउन हो जाता है तो क्या करें? अगर गैप अप ओपनिंग हो जाती है और निफ्टी बैंक स्ट्रांगली 47,000 एंड 47,100 के पास सस्टेन करता है 15 से 20 मिनट में, फर्स्ट 15 मिनट्स में गैप अप करके इस लेवल के ऊपर सस्टेन कर रहा है या फिर इस जोन में सस्टेन कर रहा है, यानी कि नेक्स्ट रैली 47,300 और 400 के तरफ होगी और यहाँ पर सी साइड में अच्छा खासा प्रॉफिट आप बुक कर सकते हैं। अगर गैप डाउन हो जाता है तो क्या करें? गैप डाउन में अगर निफ्टी बैंक, जैसे मैंने आपको कहा है, इस लेवल से नीचे जाता है तो ही हम लोग ज़्यादातर निगेटिव साइड के लिए जाएंगे, अदरवाइज़ यहाँ पर एक सपोर्ट भी है जहाँ से पिछले बारे भी निफ्टी बैंक ने ऊपर के लेवल दिखाए थे, एक तेज़ रिकवरी दिखाई थी। तो अगर गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है तो तुरंत सेलिंग के लिए भी मत जाना, ना ही बाइंग के लिए जाना। फर्स्ट ऑफ ऑल देखना सपोर्ट के नीचे है या फिर सपोर्ट के ऊपर सस्टेनेबल मोमेंटम दे रहा है, उस हिसाब से अपसाइड के लिए या फिर डाउन साइड के लिए जाएंगे। बाकी लाइव मार्केट में आपको सारी चीज़ें मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिल जाएंगी, तो वहाँ पर मुझे ज़रूर ज्वाइन कर लेना। और अगर आपको इसमें कुछ भी डाउट है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपको आंसर कर दूंगी। तो अभी निफ्टी बैंक की तो हमने बात कर ली, अभी बात कर लेते हैं निफ्टी फिफ्टी के ऊपर। तो निफ्टी निफ्टी बैंक से थोड़ा ठीक चल रहा है हम लोग कह सकते हैं। जैसे हमने सोचा था कि 21,900 और 22,000 के ऊपर निफ्टी जो है वो हमें 22,200 300 फर्स्ट टारगेट दिखाएगा, सेकेंड टारगेट 22,500 का है, वो दिखा सकता है अगर 200 के ऊपर टिक जाता है तो। फिलहाल फर्स्ट टारगेट तो अचीव हो गया बाईस हज़ार दो सौ और तीन सौ का। अभी यहाँ से देखना इंपॉर्टेंट है कि यहाँ से मार्केट निफ्टी जो है वो नीचे आता है या फिर ऊपर के लेवल पे ही बना रहता है या फिर कंसोलिडेशन करता है। तो उसके लिए फर्स्ट हम लोग निफ्टी का जो है वो ऑप्शन चेन डेटा भी एक बार देख लेंगे, फिर चार्ट के ऊपर जाते हैं। तो 22,212 के पास निफ्टी जो है वो बंद हुआ है। कॉल साइड में जो सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट हमें दिखाई दे रहा है वो दो लाख का है, जो कि बना हुआ है तेईस हज़ार के ऊपर। नियरेस्ट लेवल की बात करें तो one lakh thirty one thousand का ओपन इंटरेस्ट बाईस हज़ार पाँच सौ के ऊपर है, वन लैख टेन का बाईस हज़ार तीन सौ के ऊपर है। कॉल साइड में सबसे ज़्यादा जो राइटिंग है fifty eight thousand and fifty four thousand की, वो ही है तीन सौ और पाँच सौ के ऊपर। तो यहाँ से आप क्लियरली देख सकते हैं जो लेवल्स मैंने आपको अभी चार्ट के ऊपर से और पहले भी बताए थे, दो लेवल्स के ऊपर ही हमें सबसे ज़्यादा राइटिंग और ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। नियरेस्ट जो बात करें निफ्टी की तो 300 के ऊपर निफ्टी जो है वो हमें 22,500 के तरफ जाता हुआ दिखाई दे सकता है, लेकिन उसके लिए इम्पॉर्टेंट है कि 300 का लेवल क्लोजिंग बेसिस के ऊपर होल्ड हो जाए। जब तक अभी 22,300 होल्ड नहीं होता है तब तक ज़्यादा निफ्टी के अंदर बुलिश रहना थोड़ा रिस्की है, क्योंकि 22,300 के पास पास से एक निफ्टी के अंदर गिरावट भी आ सकती है जो निफ्टी को सीधा 22,100 या फिर 22,000 की तरफ लेके जाएगी। तो उसके लिए हमें थोड़ा यहाँ पर निफ्टी के अंदर ज़्यादा अग्रेसिव बाइंग नहीं करनी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। सामने पुट साइड में सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट जो है वो वन लैख फोर्टी एट का है नियरेस्ट बात करें तो, और वो है बाईस हज़ार के ऊपर। सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग जो है वो हमें दिखाई दे रही है ट्वेंटी नाइन थाउजेंड की, जो कि हुई है बाईस हज़ार दो सौ के ऊपर। तो फिलहाल दो सौ बारह के पास ही क्लोजिंग मिली है। तो अगर निफ्टी इस लेवल से नीचे फिसलता है तो हमें यहाँ से बाईस हज़ार के तरफ निफ्टी जो है वो जाता हुआ दिखाई दे सकता है। सो आई होप कि आपको ऑप्शन चेन डेटा समझ में आ चुका है। अभी चलते हैं चार्ट के ऊपर निफ्टी फिफ्टी के। तो निफ्टी के लिए जो इम्पोर्टेंट लेवल्स रहेंगे वो रहेंगे नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए, सेलिंग के लिए जब तक 180, 160 नहीं जाता है नीचे निफ्टी से तब तक के लिए पुट साइड में नहीं जाएंगे। इससे नीचे ही निफ्टी बाईस हज़ार पचास और 22,000 तक गिर सकता है। अदरवाइज़ यहाँ से ऊपर रहेगा तो बुलिश साइड की रैली ही देखने को मिलेगी। अगर थोड़ा बहुत गिरता भी है तो भी सपोर्ट से एक बाइंग आती हुई निफ्टी के अंदर हम लोग देख सकते हैं। अपसाइड के लिए लेवल्स क्या रहेंगे, बाईस हज़ार दो सौ अस्सी और तीन सौ बीस, ये एक रेजिस्टेंस जोन है। ज़्यादा से ज़्यादा निफ्टी हमें यहाँ तक जाता हुआ दिखाई देगा। इससे ऊपर तभी जाएगा जब 300 के ऊपर सस्टेन होगा।
अगर 300 के ऊपर सस्टेन होता है तो ही 400 और 500 की तरफ रैली होगी, अदरवाइज निफ्टी यहाँ से हमें थोड़ा स्लो मोमेंटम देता हुआ दिखाई दे सकता है। सो आई होप कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ चुकी है। इसके अलावा अगर आपके कुछ भी डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हैं, मैं आपको आंसर कर दूंगी। सो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूज़फुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.